दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि मैं हमेशा हिल से जूड़ी ऐसी ही इन्फॉर्मिसर लाता रहता हूँ दोस्तो आज बात कर रहे हैं जीरा और पानी जीरा और पानी वजन कम करने के लिए कैसे काम करता है और इसको कैसे लेना है हम सबी जानते हैं कि मसाले नकेबल भोजन को स्वादिश्ट बनाते हैं बलकि कई आवसे पोसतत्तों से भरे होते हैं या ब्यापक रूप से बिभिन फय सकते हैं। जीरा पानी कैलोरी में बहुत कम होत陽गेशेर बीज में केवल 001 कैलोरी होती है। यदी आप पानी 001 75 — 5 और जिन में घंटो पसीना बहाना नहीं पड़ेगा जीरे में एंटी आक्सिडेंट होता है जो सरीर में हानिकारक मुक्त आक्सीजन कड़ों को हटाने में मदद करता है जीरा में विटामिन A, C, कापर और मैगनीज का अच्छा इस्तरोत माना जाता है इन छोटे भुरे रंग के बीजो में सूजन रोधी गुड़ होते हैं मसाले में आप इसके बारे में नहीं जानते लेकिन सूजन की एक निरंतर इस्तिती सूजन प्रेजित मुटापे का रास्ता दे सकती है जीरा पानी काढ़ा पीने से वजन को कम करने में मदद मिलती है जीरा पानी भी भोजन के बढ़ावा देता है और मल त्याग में सुधार करता है मसाला एंजाइमों को गुप्त करता है जो शरीर में सरकरा वसा और कार्बो हाइड्रेट को तोड़ने में मदद करता है और आथ को स्वस्थ रखता है तो भोजन के लिए तरसना एक सामाने बात है जीरा पानी खाते डिटॉक्स को बाहर करता है और उसमें सभी टॉक्सिन को निकालता है या मेटाबॉलिस्म को बढ़ाता है जो कई कीलो वजन को बहाने के लिए आवस्यक है जानते हैं जीरा पानी आप कैसे ले सकते हैं एक गिलास पानी में एक चमच जीरा डाले और इसे रात भर छोड़ दे सुबह में बीज को हटा दें और खाली पेट पानी को पीए जीरे को भिंगोने के लिए तामे के बरतन का इस्तेमाल करें तो सबसे अच्छा होगा दूसरा रात भर एक कप पानी में एक चम्मच जीरा भिंगोएं और सुबह बीज हटा दें और पानी में नीबू का रस मिलाकर अच्छी तरह से हिलाओ और इसको पीलो तीसरा है दाल चीनी के साथ एक चम्मच जीरे को एक कप पानी में भिंगाकर राद बर छोड़ दे सुबह में थोड़ा दाल चीनी मिलाकर पांच मिनट तक पानी को उबाले पानी को ठंडा होने दे और बाद में इसे पी ले